नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.Swapnil sagar jain NIRAMAY HOMEOPATHY के अपने इस यूट्यूब channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आजकल के ज़माने में हमारी जो सबसे बड़ी समस्या है और जिसके सबसे ज़्यादा पेशेंट होते हैं, जिससे सबसे ज़्यादा लोग पीड़ित होते हैं, वो होता है उनका वज़न। बहुत सारे लोग अपने वज़न से बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, अनियंत्रित उनका मोटापा होता रहता है और उनकी बॉडी में फैट का अनियंत्रित डिपॉजिशन होने लगता है, अनियंत्रित जमाव होने लगता है और वो बहुत कुछ करते हैं उसके लिए। आयुर्वेदिक दवाई खाते हैं, होम्योपैथिक दवाई खाते हैं, एलोपैथिक दवाई खाते हैं, exercise करते हैं, डाइटिंग करते हैं, लेकिन पूरी तरह उस मोटापे को कवर नहीं कर पाते, कंट्रोल नहीं कर पाते, खत्म नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको दवाओं के एक ऐसे साइंटिफिक कॉम्बिनेशन के बारे में बताने वाला हूं जिसका उपयोग न केवल आप अपने शरीर से चर्बी को गलाने वाले पदार्थ के रूप में कर सकते हैं, बल्कि इसके उपयोग से जिन लोगों को नींद ना आने की समस्या है वो लोग भी इसे पीने के बाद बच्चों की तरह गहरी नींद में सो सकेंगे, वो भी बिना किसी साइड इफेक्ट के। गहरी नींद में सोने का मकसद ये है दोस्तों कि इससे हमारे दिमाग में स्थित पिट्यूटरी ग्लैंड से निकलने वाले ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन पर इफेक्ट होता है। अब ये जो हार्मोन होता है दोस्तों, ये हमारे शरीर में कोशिकाओं का प्रोडक्शन करता है और उन्हें रीजनरेट भी करता है। इसके साथ ही ये हमारे शरीर में चोट लगने पर घाव के भरने की स्पीड को बढ़ा देता है और जब भी हम exercise करते हैं तो exercise करने के दौरान जो मसल टिश्यू टूट जाते हैं उन्हें भी ये रिपेयर करता है और मसल मास को बढ़ाता है। इससे मेटाबॉलिज्म भी बढ़ता है और चर्बी को गलाने में भी मदद मिलती है। इस कॉम्बिनेशन में सबसे पहले आपको एक कैमोमिल टी बैग लेके आना है, यानी कि कैमोमिल की चाय का जो बैग आता है वो आपको लेके आना है। कैमोमिल एक प्राकृतिक रिलैक्सेंट है जो कि स्ट्रेस यानी कि तनाव को कम करता है और पूरे दिमाग और शरीर को शांत बनाता है। कैमोमिल की चाय मसल को रिलैक्स करके चिंता को कम करती है और नर्वस सिस्टम को शांत करती है, जिससे कि हम गहरी नींद में सो पाते हैं। इसके साथ ही इसमें एक एंटीऑक्सीडेंट भी पाया जाता है जिसे एपिजेनिन कहते हैं। ये भी हमारे दिमाग को शांत करने का काम करता है। इसके बाद आता है दोस्तों एप्पल सिडार विनेगर। इसके बहुत सारे मेडिसिनल health बेनिफिट्स होते हैं। ये ब्लड शुगर लेवल को कम करता है, इंसुलिन लेवल को मेंटेन करता है, मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है और चर्बी को भी कम करता है। ये शरीर की चर्बी को जलाकर हमारी भूख को कम करने में भी हमारी बहुत ही मदद करता है। इसके बाद आता है दोस्तों नींबू।
नींबू हमारे शरीर में मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है। नींबू पानी हमारे शरीर में पानी के बैलेंस को बनाता है, वजन को कम करता है। इसके साथ ही नींबू किडनी और लिवर को डिटॉक्सिफाई भी करता है, यानी कि हमारे शरीर में, किडनी में और लिवर में जो हानिकारक जहरीले पदार्थ होते हैं वो हमारे शरीर से बाहर निकालने में ये हमारी मदद करता है। इसके कारण हमारा जो मेटाबॉलिज्म होता है वो बहुत अच्छे से काम कर पाता है। इसके बाद आती है दोस्तों दालचीनी, या जिसे सिनामोन भी कहते हैं। इसमें भी बहुत सारे मेडिसिनल क्वालिटीज़ होती हैं। इसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं। इसके साथ ही इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी यानी कि सूजन को कम करने वाली प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं। इसमें पाया जाने वाला anti diabetic effect blood sugar level को कम करता है। इसके साथ साथ ये हमें दिल की बीमारियों से भी बचाती है। और इसकी जो सबसे खास बात ये है कि ये फैट की कोशिकाओं में मौजूद लिपिड को गला देती है, जिससे कि हमारा वजन कम होने लगता है। अब मैं आपको ये कॉम्बिनेशन बनाने का तरीका बताता हूँ। इसके लिए आपको एक कैमोमिल टी बैग लेके आना है, जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में आपको बताया था। इसके साथ में लगभग 300 सौ एम एल पानी होना चाहिए, आधा नींबू का रस होना चाहिए और 10 M L apple cider vinegar और आधा चम्मच दालचीनी का पाउडर होना चाहिए। अब दोस्तों आपको करना यह है कि सबसे पहले पानी को उबलने के लिए रख दें और जैसे ही पानी उबलने लगे उसमें कैमोमिल टी बैग को रख दें, दालचीनी पाउडर को मिला लें, एप्पल सिडार विनेगर को मिला लें और आधा नींबू का रस उसमें मिला लें और 10 मिनट तक वेट करें, यानी कि 10 मिनट तक उसको रखा रहने दें, अच्छे से उसको मिक्स कर लें। दोस्तों ये कॉम्बिनेशन आपका तैयार हो चुका है। अब इसे आपको सोने के लगभग आधे घंटे पहले पी लेना है। इसे पीने से हमारे दिमाग में न्यूरोलॉजिकल स्टिमुलेशन होता है, जिससे कि मेटाबॉलिज्म बढ़ता है और शरीर की चर्बी घुलने लगती है।
तो आज के लिए दोस्तों फिलहाल इतना ही। आगे के वीडियोस में मैं आपसे बात करूंगा कुछ नई बीमारियों के बारे में और उनकी होम्योपैथिक दवाओं के बारे में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।